हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को जो आपका पेपर हुआ नवोदय विद्यालय का, आई होप कि आपने बहुत ही अच्छा किया होगा। एक क्वेश्चन गलत आया हुआ था जिसको लेकर के मैं आपके सामने आया हूं और प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा कि क्वेश्चन गलत क्यों है। इस पे अगर आपने कोई सा भी आंसर लिखा है ना, कोई सा भी आंसर टिक किया है तो आपको बोनस नंबर मिलेगा, नहीं भी टिक किया है तब भी मिल जाएगा, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग तो होती नहीं है, तो बच्चे सारे ही लगभग टिक करके आते हैं, तो आपको बोनस नंबर मिल जाएगा। यानी कि आपके जितने भी स्कोर बन रहे हैं बेटा, आप उसमें 1.25 मार्क्स जो है ऐड कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन आप देख रहे हो, पढ़ो क्वेश्चन, ये गलत आया हुआ था। मैं अभी आपको इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि क्यों गलत आया हुआ था। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में थे। मैंने लाइव सेशन में इस, इस पूरा, इस पूरे पेपर को मैंने लाइव सॉल्व किया, मतलब मेरे सामने भी पहली बार पेपर आया था, मैंने कहीं सॉल्व करके फिर नहीं सॉल्व कराया, लाइव ही पूरा सॉल्व कराया, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम। तो बच्चे काफी कंफ्यूज थे कि भाई सर ये बताओ कि ये गलत कैसे है, और चूंकि इसी कंफ्यूजन को मुझे दूर करना था इसीलिए सोचा कि एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूं इस चीज के लिए। ठीक है, देखो बेटा, ये फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन में कंफ्यूजन नहीं आपको रखना है। मैं आपको बताता हूं कि ये क्वेश्चन गलत कैसे है, एक बार मैं दिखा देता हूं। ये आपका क्वेश्चन है, देख रहे हो। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ो और समझो। इंग्लिश मीडियम में भी वाले बच्चे भी देख लें, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी देख लें कि ये क्वेश्चन है आपका। A group of 80 students went on a picnic. 20% of these students are girls and rest are boys. कह रहा है कि how many girls should be added to make the boys at 70%. देखो बात समझो, कह रहा है 80 विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया, इस समूह में 20% विद्यार्थी लड़कियां हैं तथा शेष लड़के हैं। इसमें कितनी और लड़कियां सम्मिलित की जाएं कि समूह को लड़-, समूह में लड़के 70% हो जाएं। अब मेरी बात समझना बेटा, अगर इस क्वेश्चन को सही माना भी जाए ना, अगर इस क्वेश्चन को समिति सही मानती भी है तो कौन सा आंसर सही होगा वो भी बताऊंगा, और एग्जैक्टली सही आंसर कौन सा है, सही आंसर क्या आएगा वो भी बताऊंगा आपको। देखो कह रहा 80 विद्यार्थियों का एक समूह पिकनिक पर गया, 80 स्टूडेंट्स थे, तो टोटल 80 स्टूडेंट्स जो है ये पिकनिक पर गए। ठीक है, इसमें से 80 स्टूडेंट्स में से समझना, 80 स्टूडेंट में से 20% लड़कियां थीं, तो 20% गर्ल्स हो गई। तो अगर कुल मिलाकर के हम सभी जानते हैं बेटा कि 100% कोई भी चीज अपने आप में होती है 100%, ठीक है, तो 100% में से 20% लड़कियां होंगी, तो लड़के बेचारे कितने बचे, लड़के बचे, लड़के बचे 80%। बोलो बेटा स-, सही बात है। 80 का 20% अगर मैं निकालना चाहता हूं तो 80 इंटू ट्वेंटी बाई हंड्रेड, यानी कि इसको मैं काटूंगा तो 20 पंजे 100, 16 पच्चे 80, यानी कि 16 जो है लड़कियां हो गई 16।
इतनी यहां तक बात समझ में आ रही है। अगर लड़कियां 16 हैं तो लड़के 80 परसेंट है, तो 80 का 80 परसेंट, 80 इंटू एटी बाई हंड्रेड, यानी कि जो लड़के हुए बेटा ये बॉयज है ना, 80 परसेंट और बॉयज, तो लड़के कितने हुए, ये डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, आठ अट्ठाईस चौंसठ, यानी कि 64 हो गए बॉयज। ठीक बात है, 64 बॉयज हो गए और इतनी हो गई लड़कियां, 16 लड़कियां हो गई। आपसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देखो बात समझो, आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि यहां तक तो बात ठीक है, कह रहा है इसमें कितनी लड़कियां और सम्मिलित की जाएं कि समूह में लड़के सत्तर हो, सत्तर परसेंट हो जाएं। अब यहां पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है। देखो जैसे मान लो ये हमारा ग्रुप है, मान लो ये हमारी टोली है, इसमें जो है सभी बच्चे पिकनिक पे गए। ये टोटल कितने बच्चे थे, 80 बच्चे थे, है ना। कह रहा कि कितनी लड़कियों को और इस समूह का हिस्सा बना लिया जाए, इस ग्रुप में ऐड कर दिया जाए कि लड़के 70% हो जाए बेटा, यानी इस समूह में हम और लड़कियों को ऐड कर रहे हैं इधर मान लो ऐसे, ठीक है। तो हमने माना बेटा कि एक्स लड़कियों को ऐड किया, तो पहले लड़कियां कितने, पहले टोटल लोग कितने थे, 80 लोग थे, और अभी टोटल कितने हो जाएंगे, न्यू टोटल जो नया वाला हमारा ग्रुप होगा, न्यू ग्रुप बन जाएगा ना। देखो पहले भाई इतना का ग्रुप था, एक्स और ऐड कर दिया तो नया ग्रुप हमारा बना, उसमें टोटल स्टूडेंट हो गए 80 प्लस एक्स हो गए। यहां पे कंफ्यूजन में बच्चे इसीलिए आ जा रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में यह नहीं कहा है कि स्टूडेंट 80 ही रहेंगे। देखो अगर लड़कियों को ऐड कर रहे हो और लड़कों को निकालोगे तब तो 80 बचेंगे, 80 में लड़कियों को ऐड कर दे रहे हो तो 80 प्लस समथिंग, यानी कि जितनी लड़कियों को ऐड करोगे उतना जुड़ जाएगा, यानी कि 80 में 10 ऐड किया तो 90 हो जाएगा, 20 ऐड किया तो 100 हो जाएगा, है कि नहीं। तो ग्रुप की ग्रुप अब बढ़ गया हमारा। अगर क्वेश्चन में यह कहता कि लड़कों को निकाल दिया जा रहा है, या फिर क्वेश्चन में यह कहता कि ग्रुप में जो लड़के हैं ना उनकी संख्या, लड़के और लड़कियों की संख्या समान रखी जा रही है, यानी कि नंबर समान रखा जा रहा है, अगर यह कहता क्वेश्चन में, तब आप मान करके चलो बेटा कि ये इस क्वेश्चन का आंसर ये बी वाला होता और उसको दूसरे तरीके से, ये डी वाला आंसर होता दूसरे तरीके से सॉल्व करते। लेकिन चूंकि ये नहीं कह रहा है, इसका मतलब जाहिर सी बात है कि जो ग्रुप है वो बढ़ रहा है, यानी कि number of students in the group is increasing, ठीक है। अब जब नंबर बढ़ रहा है तो देखो आप कैसे सॉल्व करेंगे। कह रहा है कि नंबर कुछ ऐसा बढ़ रहा है ना कि जो हमारा ये नया ग्रुप बना ना, इसमें लड़के जो हैं वो 70% हो जाने चाहिए, तो बॉयज बराबर 70%, इस नए वाले ग्रुप की बात कर रहा हूं मैं जो बड़ा ग्रुप बना, और जो लड़कियां हैं यानी कि जो गर्ल्स हैं, जो गर्ल्स हैं वो बेटा 30% हो जाएंगी, है कि नहीं। लड़के 70%, लड़कियां 30%। अगर मैं लड़कियों और लड़कों का रेशियो निकालूं, देखो अगर मैं बेटा गर्ल्स बटे बॉयज कर दूं, देखो देखना ध्यान से, तो गर्ल्स कितनी 30%, बॉयज कितने 70%, इन दोनों को काट दो, यानी कि लड़के और लड़कियों का रेशियो हो गया थ्री बाई सेवन। रेशियो बात समझ में आ रही है, थ्री बाई सेवन हो गया, ठीक है। पहले अगर मैं शुरुआत की बात करूं तो पहले जो लड़कियां थी वो थी 16, ये थी हमारी लड़कियां, और जो लड़के थे वो थे 64, ये थे लड़के हमारे, है ना बेटा। तो पहले वाला रेशियो चेंज हो रहा है, ये रेशियो कब होगा? देखो थ्री बाई सेवन के इक्वल कर देंगे, 16 लड़कियां थी ना पहले, तो लड़कियों की संख्या में हम कुछ ऐड कर रहे हैं 16 प्लस एक्स, और लड़कों की संख्या में कुछ ऐड, लड़कों की संख्या में कोई एडिशन नहीं हो रहा है, ना लड़कों को निकाला जा रहा है ना लड़कों को ऐड किया जा रहा है। तो लड़के कितने होंगे? 64 थे, 64 ही रहेंगे, है ना। लेकिन जो रेशियो होना चाहिए वो थ्री बाई सेवन होना चाहिए। क्यों भाई? क्योंकि लड़कियां 30% होनी चाहिए और लड़के होने चाहिए 70%, है ना, टोटल का। तो ये रेशियो बनना चाहिए। इसको जरा इक्वल करते हैं हम लोग, देखो तो three by seven is equal to sixteen plus x upon sixty four upon sixty four, तो 64 का जो है इसमें मल्टीप्लाई करें, 7 का इधर मल्टीप्लाई कर दो, तो तीन चौके बारह, तीन छक्के अट्ठारह, one ninety two is equal to सोलह सते एक सौ बारह और प्लस सेवन एक्स हो गया, ये हो गया। 112 को उधर ले आकर के घटा दो बेटा, तो 80 is equal to seven x, x की वैल्यू आ जाएगी eighty by seven is equal to x, यानी कि ये फ्रैक्शन में आ रहा है तो एटी बाई सेवन एक्स की वैल्यू आ रही है। अब यानी हमने लड़कियों को माना था एक्स कि हम एक्स लड़कियां ऐड कर रहे हैं, एक्स की वैल्यू क्या कहीं फ्रैक्शन में आएगी बताओ? अरे पी करके पेपर बनाए थे बेटा, फ्रैक्शन में लड़कियां थोड़ी ना आएंगी, यानी कि लड़कियों की वैल्यू क्या हो जाएगी एटी बाई सेवन आ रही है, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब यह है कि क्वेश्चन गलत है, समझे? क्वेश्चन में अगर ये इसने एक लाइन और लिख दिया होता, देखो अगर मान लो क्वेश्चन में एक लाइन और लिख दिया होता कि जबकि, जबकि कुल स्टूडेंट, कुल विद्यार्थी, विद्यार्थी की संख्या वही रहेगी, वही रहेगी, यानी कि पहले जैसी ही रहेगी, अगर ये कह देता ये क्वेश्चन में, तब क्वेश्चन सही हो सकता था। जैसे अगर, अगर ये कह रहा है, इसका मतलब ये होगा कि लड़कियों को ऐड कर रहे हैं तो लड़कों को निकाल रहे हैं बाहर, तभी तो 80 बराबर बचा रहेगा, है ना। तो अगर ये कहता तब सवाल कैसे लगेगा? देखो तब सवाल ऐसे लगेगा बेटा कि हमें 80 स्टूडेंट में पहले कितने थे? पहले 16 गर्ल्स थी और 64 बॉयज थे। अब आगे क्या कह रहा है कि जो बॉयज होने चाहिए वो होने चाहिए 70%, ठीक है, यानी कि 80 अगर ही है तो 80 का 70% कितना हुआ? 80 का 70% बॉयज होना चाहिए तो 56 हो गया, ठीक है, 80 का सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट फिफ्टी सिक्स हो गया। तो अगर ये 56 हुआ तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी बेटा? गर्ल्स जो होंगी, गर्ल्स होंगी 80 माइनस फिफ्टी सिक्स यानी कि 24, यानी लड़कियां 24 हो गई। पहले लड़कियां थी 16, अभी लड़कियां हो गई 24, यानी कितने की वृद्धि होगी? प्लस 8 की वृद्धि होगी, तो 8 गर्ल्स को ऐड करना पड़ेगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन में यह कहता कि number of student is constant, जबकि कुल विद्यार्थी की संख्या वही रहेगी, अगर ये क्वेश्चन में कह रहा है तब आपका आंसर 8 बनेगा।
तो इसका मतलब ये हुआ ना, मान लो कि नवोदय विद्यालय समिति इस बात को नहीं मानता है कि वो अपने ही बात पे अड़ा है कि नहीं भैया हम तो अपने भगवान है, मतलब मैंने मैंने क्वेश्चन सही दिया है, ठीक है। मान लो वो क्वेश्चन को मानता नहीं है कि गलत है, तब वो आंसर नंबर ये बी को सही, ए डी को सही मानेगा, यानी कि वो कहेगा कि भाई डी सही है। लेकिन अगर इस पे बोनस क्वेश्चन, बोनस नंबर आपको मिलते हैं तो सभी को मिलेंगे बेटा, ये क्वेश्चन सच में गलत है, ठीक है। तो कंफ्यूजन में मत रहो, मैंने आपको बता दिया कि गलत क्यों है। इस क्वेश्चन में एक लाइन और इन्हें लिखनी थी जो इन्होंने नहीं लिखा, इसलिए क्वेश्चन गलत है, ठीक है बेटा। तो क्या आपको बात समझ में आ गई ये क्वेश्चन गलत क्यों हो रहा है? यहां पे लिख लिख देता, इंग्लिश में लिख देता नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। अच्छा अभी बात करते हैं बेटा, थोड़ी सी रुक जाओ। Number of student should be constant, should be constant, यहां पे लिखना चाहिए ये। तो ये लिख देता तो आपका क्वेश्चन सही होता, लेकिन क्वेश्चन गलत है। अब मेरी बात सुनो, बोनस मार्क्स सभी को मिलेंगे, 1.25 के मार्क्स मिलेंगे। यहां तक 90-95% उम्मीद यही है कि गलत माना जाएगा क्वेश्चन को, बोनस मार्क्स आप सभी को मिलेंगे। तो बेटा जितने भी आपके नंबर आ रहे थे इसको गलत मान करके, ऐसा ही मान करके, जैसे भी इसको बोनस मार्क करके सभी लोग बताओ कि कितने नंबर आ रहे हैं आप सभी के लिए, आप सभी के कितने, आप सभी के स्कोर कितने आ रहे हैं। और बाकी अगर आप अगले साल की तैयारी करा रहे कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि अगले साल की प्रिपरेशन के लिए हमारे बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। नवोदय अल्फा बैच हमारा पंद्रह मई से स्टार्ट हो रहा है, हमने ऑलरेडी मतलब इसका अनाउंसमेंट कर ही दिया है लाइव सेशन में। पंद्रह मई से स्टार्ट हो रहा है। जितनी अच्छे तरीके से हमने इस सेशन में तैयारी की वैसे ही आपके जूनियर भी तैयारी करेंगे, आपके आने वाले जनरेशन मतलब आने वाले जो बच्चे हैं वो भी, जो अभी फोर्थ क्लास में वो भी थर्ड क्लास में वो भी तैयारी करेंगे। तो उनके लिए हमने बैच स्टार्ट कर दिया है, मतलब हम बैच स्टार्ट कर रहे हैं पंद्रह मई से। और अगर आप पंद्रह मई के अंदर अंदर Enroll करते हैं तो वन सेवन डबल नाइन यानी कि सत्रह सौ निन्यानवे अट्ठारह सौ रुपये फीस रहेगी। उसके बाद ये फीस वापस से बढ़ जाएगी। तो मेक श्योर आप पंद्रह मई के पहले पहले Enroll कर लें इस बैच में। इस बैच में video lecture, exercise question, chapter test, Telegram group एक डेडिकेटेड बनाया जाएगा, जिससे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, दोस्तों से मतलब इंटरेक्ट कर सकते हैं, जहां पे आपके डाउट क्लियर होंगे। तो ये जरूरी चीजें हैं आप एक ग्रुप मतलब एक क्लास के लिए, ताकि इंटरेक्शन होता रहे, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप भी हम बनाते हैं। बाकी सैनिक sainik school के लिए भी प्रिपरेशन हम लोग करवाते हैं। If you are preparing for Sainik school entrance examination, if you are targeting for A I double S W two thousand twenty four, you can enrol in the Sainik alpha batch. Sainik alpha batch है हमारा sainik school की प्रिपरेशन के लिए। कॉन्टैक्ट नंबर्स हमारे दिए हुए हैं बेटा, तो आप सभी इस नंबर पे। अच्छा, अर्जुन जो बैच है ये रिकॉर्डेड बैच है, यानी अगर आप एक मुश्त सारी चीजें चाहते हैं, मतलब उसमें सब कुछ वीडियो लेक्चर्स हो, मटेरियल हो, टेस्ट हो, सब कुछ हो, तो अर्जुन बैच आप ले सकते हैं। इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप आप हमें कर सकते हैं। एक टेलीग्राम ग्रुप आपको बता दे रहा हूं, इसको ज्वाइन कर लेना, डेली अपडेट्स के लिए आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। इस ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लेना, Telegram channel ये है तो इसको ज्वाइन कर लेना। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, make sure you contact on this number if you are facing any problem in enrolling the batch 6260 388 361। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, अधिक जानकारी चाहिए, डिटेल चाहिए, तो आप हमें इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप जरूर से करें। लगातार हम इस तरह से तैयारी कराते आए हैं, बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन रहा है हमारा और हमारे बच्चों का। इस बार तो भाई बच्चों की मेहनत ने एकदम मचा ही दिया, मतलब तहलका मचा दिया। बहुत शानदार परफॉर्मेंस गया है बच्चों का, ये देख करके मुझे भी काफ़ी खुशी हुई है। इतने सारे बच्चे लाइव में हमने डिस्कस किया, सभी जुड़े। चलो बेटा, फिर इसी उम्मीद के साथ कि आप पढ़ाई जारी रखोगे, पढ़ाई नहीं छोड़ना है। आपका एग्जाम हो गया तो ठीक है, आपके भाई बहन पढ़ेंगे, बाकी नवोदय में जाओगे तो आपको पढ़ाई ही पढ़ाई करनी है, वहाँ पे अपनी पर्सनालिटी बनानी है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।